दिल्ली पुलिस ने सागरफुर इलाके में हुई लूट पार्ट के तीन मामलों को सुल्जाते हुए आरोपी अक्षे, सोनू और बैभव सिर्वास्तों को गिरपतार किया है अक्षे पर 42 अपराधिक मामले पहले से दर्ज हैं और ये पालम थाने का घोसित अपराधी है वहीं बैभव भी नौ अपराधिक मामलों में सामिल रहा है इन तीनों ने चाकू से गोद कर तीन बुजुर्गों से लूट पार्ट की वारदात को अंजाम दिया था और बाइक पर सवार होकर फरार हो गए थे पिड़तों में से एक मोहन लाल छावडा नाम के बुजुर्ग की इलाज के दौरान अस्पताल में मौत हो गई थी PCR कॉल के जरिये मिले इस मामले की जानकारी के बाद पुलिस तहकीकात में जुटी थी जान बीन के दौरान पुलिस को हुमन इंटेलिजन्स के जरिये सूचना मिली कि लूट पार्ट की वार्दात में शामिल अक्षे पालम इलाके में मौजूद है इसे ही अधार पर पुलिस ने कारवाई की और इसे धर्द बोचा बाद में इसकी निसान देही पर पुलिस ने सूनू को मंगलापुरी और वैभव को डाबरी से गिरबतार कर लिया पीसेर कल में पीएस सागरपुर में उस पीसेर कल में स्टैबिंग कम रॉबरी की इंसिडेंट की बारे में था जिसमें हमारा पुलिस तुरंत मोके पे पहुंच ही है तो वहां पदा चला एक विक्टिम है अशोक कुमार सनाफ नारायन से उमर 54 एर्ज ओल थे इनकी पांच टीम इसमें बनाया था तो पांचों टीम अलग अलग डारेक्शन पे इनकी ट्रेस करने के लिए ट्राक करने के लिए शुरू किया था हमने इनकी ऊपर टेक्निकल सर्वेलेंस भी मौंट कर लिया है सारी रूट्स वगरा ट्राक करना शुरू किया था बीच में हमरा अपास है कि हुमन इंट्रिजेंस मिली है यह जो अक्यूस्ट है जो फस्ट अक्यूस्ट है वो शायद पालम की अरिया में मिल सकता है तो हमार बाद फिर हमने इंट्रागेट किया फर्दर दो अक्यूस की नाम भी उन्हें अक्षे नहीं बताया था जो दो कि नाम है सोनु अलेस फुसी एज है 26 और जो तीसरा अक्यूस्ट है वाइबव स्रियास्टाव सनाव विरेंदर एज है 32 यह वो वाइबव की नो इन्वाल्मे पुलिस ने इनके कबजे से लूटा गया सामान और वारदात में इस्तेमाल चाकू और बाइक भी बरामत कर ली है